मैं आचार श्या मुहंत्र पाठी आप शभी लोगों का एक बार फिर से हमारे चैनल पे बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज मैं अपने चैनल के माध्यमशे मिथुन राशी के बारे में बताने जा रहा हूँ मिथुन राशी के लोगों के लिए दोहचार चावबिस नौमबर दिशंबर महीना कैसा रहेगा आपके कैरियर में किस तरह बदला होगा गरहों की कृपा आपके ऊपर किस तरह होगी नौकरी व्योशाय में किस तरह बृद्धी होगी ये सब जानने के लिए पूरी वीडियो मिथुन राशी के लोग अंत तक देखेंगे तो समझ पाएंगे कि आपके भाग्य में गरहों की क्या इस्थिती है आपके कैरियर में गरहों का किस तरह कृपा होने जा रहा है मिथुन राशी के लोगों के लिए बड़ी खुसकवरी जो अभी तक समस्याएं चल रहा था जो आप संघर्ष कर रहे थे काम आपके पूण नहीं हो पा रहे थे आप जो है बहुत परेशान रहा करते थे तो यह सब परेशानी अब दूर होने जा रही है शारी परेशानी काई की तरह छट जाएंगी क्योंकि ग्रहु की इस्थिति आपकी अनकूल हो रही है मित्वन राज के भाग में बड़ा परिवर्तन होगा शनी देव महराज बड़ी कृपा करेंगे क्योंकि शनी देव महराज बहुत मजबूती से आपके साथ आने वाले हैं और आपके लिए कोई असंभो कारे नहीं होगा जो आप करके दिखा न दें जो आप ठान लेते हैं वो करके दिखाते भी हैं मिथुन राज के भाग में शनी देव महराज का पदारपन हो रहा है रुके अधूरे कारे आपका पूण होगा नोकरी ब्योशाय में बृद्धी होगी रुके अधूरे अटके कारे पूण होंगे ब्यापार एदियाब करते हैं तो ब्यापार में भी पृद्धी होगी आप अपने कारे छमता के हिशाव से कारे करने में जो असमर्थ रहते थे अब आपके अंदर नई उर्जा का संचार होगा अपने कारे को लगन के साथ करेंगे तो बहुत उचाई तक जाएंगे आपके भाग्य में विशेश परिवर्तन होगा गरहों की कृपा आपके अनकूल होगी आपके रुके अधूरे अठके कारे पूण होंगे भूमी भवन बाहन का आभिने शुक प्राप्त होगा आप अपनी देनिक क्रिया को शमय शमय पर समझदारी के साथ करते रहेंगे तो आपके आने वाला जो शमय है वो आपके लिए बड़ा लखी सावित होगा खुसियां खुसियां घर आंगन में आएंगी आपका परिवार खुशाल होगा आपके बच्चों के द्वारा कोई बड़ा कारे भी बन सकता है आपके रोग कोशो दूर भाग जाएंगे और आपके अंदर नई उर्जा का संचार होगा भूम भौन बाहन का अभिने शुक प्राप्त होगा रुका अटका कार्य पूर होगा आपकी ख्याती बढ़ेगी लोगों में आपका शम्मान बढ़ेगा आपके दुश्मन आपसे हार मान जाएंगे अथवा समझोता कर लेंगे मिथिन रासी के लोग अपने क्रोध पर नियंतर रखें जिससे शब को अपनी ओरा करशन करने की छमताब के अंदर आए तभी आपका विकास होगा लोगों में आपका सम्मान होगा रुके अधूरे अटके कारे जो चल लए थे वह भी पूर होंगे आपका परिवारिक सामंजस भी अच्छा चलेगा परिवार को ले चलने की छमताब में है परंत बीच बीच में भटकाव आ जाती है तो अपने को नियंतर रखेंगे सभी काम अच्छा होगा जैश्यराम